नमस्कार सांथियो लोगबात की थास पेश्कस कहानियों का काफिला में मैं डॉक्टर आलोक रंजन पांडे आपके समक्ष कालजई कहानिकार प्रेम चंद की दिल को छूने वाली कहानी त्यागी का प्रेम लेकर प्रस्तुत हूँ इस कहानी को प्रेम कहानी न कहकर श्त्री पुरूष के अवैद संबंधों की कहानी कहना उचित है कहानी में लाला गोपीनाथ अनेक संस्थाओं का पदाधिकारी और जन्सेवत के रूप में उभर कर सामने आते हैं वह करन्या पाटशाला खोलते हैं जिसमें विद्वा आनन्दी को वे प्रधान भी बना देते हैं लेकिन अवैद संबंध के कारण आनन्दी गर्ववति हो जाती है और पुत्र को जन्म दे देती है जब यह भेद सब के सामने खुलता है और आनन्दी को लोगों की सहानभुती प्राप्त हो जाती है तो गोपीनाथ को अप्यश मिलता है किस तहानी में किस तरह आनन्दी लोगों की सहानभुती लेती है और गोपीनाथ को अप्यश मिलता है इस बात को जानने के लिए आईए सुनते हैं श्त्री विमर्ष की टहानी त्यागी का प्रेम लाला गोपीनाथ को युवा वस्था में ही दर्शन से प्रेम हो गया था अभी वह इंटरमेडियर क्लास में थे कि मील और बढ़कले के वैज्ञानिक विचार उनको कंठस्थ हो गये थे उन्हें किसी प्रकार के विनोध प्रमोज से रुची न थी यहां तक कि कॉलेज के तिर्कट मैचों में भी उनको उत्साहना होता था हास परिहास से कोशों भागते और उनसे प्रेम की चर्चा करना तो मानो बच्चे को जूजू से डराना था प्राता काल घर्च निकल जाते और शहर से बाहर किसी सखन विक्ष्टी चाह में बैठकर दर्सन का अध्यन करने में निरत हो जाते कावे, अलंकार, उपनियास सभी को त्याज ही समझते थे शायद ही अपने जीवन में उन्होंने कोई किस्से कहाने किताब पढ़ी हो इसे केवल वे समय का दुरुप्योड ही नहीं वरन मन और बद्धी विकास के लिए घातक ख्याल मानते थे इसके साथ ही वह उत्साह हिन न थे, सेवा समीतियों में बड़े उत्साह से भाग लिया करते स्वदेश वासियों की सेवा के किसी औसर को हाथ से नजाने देते बहुदा, महले के छोटे-छोटे दुगंदारों के दुप्रान पर जा पैठते और उनके घाते, टोटे, मंदे तेजी की राम टहानी सुनते शनह शनह कॉलेज से उन्हें घ्रिना हो गई उन्हें अब अगर किसी विशेश से प्रेम था तो वह दर्शन था कॉलेज की वहुद विश्यक शिक्षा उनके दर्शना नुराग में बाधक होती अतह उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया और एक आगरशित होकर विज्ञानों पारजन करने लगे किन्तो दर्शना नुराग के साथ ही साथ उनका देशा नुराग भी बढ़ता गया और कॉलेज छोड़ने के थोड़ी ही दिनों पहस्चात वह अनिवारे तह जाती सिवतों के दल में सम्मिल्लित हो गए दर्शन में भ्रह्म था अविश्वास था अंधिकार था जबकि जाती सिवा में सम्मान था यस्थ था और दोनों की सद इक्षाएं भी थी उनका वह सद अनुराग जो बरसों से वैग्यानिक वादों के बीचे दबा हुआ था वायू के परजंड वेक के साथ निकल पड़ा नजर के सारजनिक शेतर में वेकुद पड़े देखा तो मैदान खाली था जिधर आँख उठाते सन नाटा दिखाई देता द्वजा धारियों की कमी न थी पर सच्चे हिर्दय कहीं नजर न आते थे चार ओर से उनकी ठीच होने लगी किसी संस्था के वे मंत्री बने तो किसी के प्रधान किसी के कुछ बने तो किसी के और कुछ इसके आवेश में दर्शना नुराग भी विदा हुआ पिंजरे में गाने वाली चिरियां विश्तरित परवत रासियों में आकर अपना राग भूल गई अब भी वह समय निकाल कर दर्शन गरंतों के पन्ने उलट पलट लिया करते थे पर विचार और अनुसिलन का आउकाश कहा नित्य मन में यह संग्राम होता रहता कि किधर जाओं किधर या उधर कभी विध्यान अपनी उर्खिषता तो कभी देश अपनी उर्खिषता एक दिन वह इसी उलजन में नदी के तट पर बैठे हुए थे जल्धारा तट के दृश्यों और वायू के प्रतिक्यूल जोटोती परवाहना करते हुए बड़े वेग के साथ अपने लक्षती और बढ़ी चली जाती थी पर लाला गोपीनात का ध्यान इस तरह ना था वह अपने स्मिर्थी भंडार से किसी ऐसे तत्व ज्यानी पुरुष को खोज निकालना चाहते थे जिसने जाती सेवा के साथ साथ पिज्यान सागर में भी गोते लगाये हुँ शहसा उनके कॉलेज के एक अध्या पक पंडित अमरनात अगने होतरी आकर समीब बैढ़के और बोले कही लाला गोपीनात क्या खबर है गोपीनात ने अन्य मनश्ट होकर उत्तर दिया कोई नहीं बात तो नहीं हुई प्रित्वी अपनी गती से ही चली जा रही है अमरनात मिनुस्पिल वार्ड नंबर 21 की जगा खाली है उसके लिए किसे चुनना निश्ट किया है गोपी कहते हैं देखिए कौन होता है आप भी खड़े हुए हैं क्या अमर अजी मुझे तो लोगों ने जबर्दस्ती घशिट लिया नहीं तो मुझे इतनी फुर्षत कहा है गोपी बोले मेरा भी यहीं विचार है अध्यापकों को किरियात्म के राजिती में फंसना बहुत अच्छी बात नहीं अमर नाथ इस व्यंग से बहुत लज्जित हुए एक शंद के बाद पर्तिकार के भाव से बोले तुम आजकल दर्शन का अभ्यास करते हो या नहीं गोपी बोले बहुत कम इसी दुब्धा में पड़ा हुआ हूँ कि राश्ट्रिय सेवा का मार गरहन करूँ या सत्य की खोज में जीवन व्यतिक करूँ अमर बोले राश्ट्रिय संस्थानों में समिलित होने का समय अभी तुम्हारे लिए नहीं आया अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है जब तक विचारों में गांभीरे और सिधानतों पर द्रिश्ट विश्वास न हो जाए उस समय तक केवल शनिक आवेश के वसवर्ती होकर किसी ठाम में कूद परना अच्छी बात नहीं है राश्ट्रिय सेवा बड़े उत्तरदाईत होता काम है गोपीनात ने निश्चे कर लिया कि मैं जाती सिवा में जीवन छेप करूँगा अमरनात में भी यहीं फैसला किया कि मैं मिनिस्पेल्टी में अवश्य जाऊंगा दोनों का प्रस्पर विरोध उन्हें कर्म छेतर की और ठिंच ले गया गोपीनात की साख पहले से ही जम गई थी घर के धनी थे, शक्कर और सोने चांदी की दलाली होती थी व्यापारियों में उनके पिता का बड़ा मान था गोपीनात के दो बड़े भाई थे, वह भी दलाली टरते थे प्रस्पर मेल था, धन था, संताने थी अगर न थी, तो शिक्षा और सिक्षित समुदाई में गनना वह बात गोपीनात को बड़ालत प्राप्त हो गई इसलिए उनकी संदता पर किसी ने आपत्ती नहीं की किसी ने उन्हें धनोपार्जन के लिए मजबूर नहीं तिया अताई गोपीनात ने शिंद और निर्दमंद होकर राष्ट सेवा में कहीं किसी आनाथालय के लिए चंदे जमा करते कहीं किसी कन्यापार्ट साला के लिए विक्षा मांग करते नगर की कॉंग्रेस कमिटी ने उन्हें अपना मंत्री ने युक्ति किया उस समय तक कॉंग्रेस ने कर्म छेतर में पदार्पन करनी किया था उनकी कारेश शिल्था ने इस जिर्ण सरस्था को मानों पुनरुधार कर दिया वह प्राताश्य शंध्या और बहुदा पहर रात तक इनी कामों में लिप्त रहते थे चंदे का रेजिस्टर हाथ में लिए उन्हें नित्प्रती साथ सबेरे, अमेरों और रेशों के द्वार पर खड़े देखना एक सधारन द्रिश्य था धिरे धिरे कितने ही इवक उनके भक्त हो गए लोग कहते कितना निश्वार्थ, कितना आदर्श्वादी, कितना त्यारी जाती सेवक है यह कौन सुबह से शाम तक निश्वार्थ भाव से केवल जन्ता का उपकार करने के लिए यह दौरधुक करेगा उनका आत्मोत सर्ग प्राया दुवेश्यों को भी अनुरप कर देता था उन्हें बहुदा रेशों की अभद्रता अश्जन्ता यहां तक कि उनके कटू सब्द भी सहने गपड़ते थे उन्हें अब विरित हो गया था कि जाती सेवा बड़े अन्सों तक केवल चंदे मांगना है इसके लिए धनिकों की दरबारी या दुसरे सब्दों में खुसामद भी करनी पड़ती थी दरशन के उस गौरव युक अध्यन और इस दानलोलुपता में कितना अन्ता था कहां मिल और केंट स्पेंसर और कीड के साथ एकांग में बैठे हुए जीव और प्रखरती के गहन गोड़ भी सह पर वर्तालाब और कहां इन अभिमानी असब मुर्थ वेपारियों के सामने सिर्जुकाना वह अंता करन में उनसे धिरना करते थे वे धनी थे और केवल धन कमाना चाहते थे जिसके अतरिक्त उनमें और कोई वीशेश गुन्नत था उनमें अधिकांस ऐसे थे जिन्होंने कपट विहवार से धनो पारजन किया था पर गोपिनाथ के लिए वे सभी पुज्य थे त्योंकि उन्ही की किरपा द्रिष्टी पर उनकी राष्ट सेवा और लंबित थी इस परकार कई वर्ष व्यतित हो गए गोपिनाथ नगर के मान पुरिशों में गिने जाने लगे वह दिन जिनों के आधार और दुथियारों के मददकार थे अब वह बहुत कुछ निर्विक हो गये थे और कभी-कभी रईशों को भी कुमार्ग पर चलते देखकर फटकार देया करते थे उन्ती तिवर आलोचना भी अब चंदे जमा करने में उन्ती साहयक हो जाती थे अभी तक उनका विवाह न हुआ था वह पहले से ही ब्रहमचर व्रदारन कर चुके थे विवाह टरने से साफ इंकार किया मगर जब पिता और अन बंधुजनों ने बहुत आगदा किया और उन्होंने स्वेम कोई विज्ञान ग्रंतों में देखा कि इंदरिये दमन स्वास्त के लिए हनिकारक है तो असमंजस में पर गए कई हपते सोचते हो गए और वह मन में कोई बात पती न कर सके स्वार्थ और परमार्थ में संखर सो रहा था दिवाह का अर्थ था अपनी उदार्था की हत्या करना अपने विश्तरित हिर्दय को संकुचित करना नती राष्टर के लिए जिना वह अब इतने उचे आदर्थ का त्यार करना निंदे और उपहास जनक समझते थे इसकी अतरिक्त अब वह अनेक कारणों से अपने को परिवारिक जीवन का अयोग पाते थे जीविता के लिए जिस उद्द्योग शिलता जिस अनवरत परिश्रम और जिस मनुविर्टी की आऊ सकता है वह उनमें न रही थी जाती सेवा में भी उद्द्योग शिलता और अध्वय शाह की कमी जरूरत न थी लेकिन उसमें आत्म गौरव का हनन न होता था प्रवक्टार के लिए विक्षा मांगना दान है और अपने लिए पान का एक बिराभी विक्षा है स्वभाव में एक प्रवक्टार के सचन्ता आगे थी इन त्रिटियों पर परदा डालने के लिए जाती सेवा का बहाना बहुत अच्छा था एक दिन वह सेर करने जा रहे थे कि रास्ते में अध्यापक अमरनाथ से मुलाकात होगी यहां महा से अब मिनिस्पल वोड के मंतरी हो गए थे और आजकल इस दुवधा में पढ़ गए थे कि शहर में मादक वस्तियों को बितने का ठेका लूं या ना लूं लाब बहुत था पर बदनामी भी कम न थी अभी तक कुछ निश्चे न कर सके थी इन्हें देखकर बोले कहें लाला जी मिजाज अच्छा है ना आपके विवाह के विशे में क्या हुआ गोपिनाथ ने द्रिटस्दा से कहा मेरा विवाह टरने का इरादा नहीं है हमनत बोले ऐसी भूल न करना तुम अभी नौवयोग हो तुम में संसार का कुछ अनभाव नहीं है मैंने ऐसे कितने मिशाले देखी है जहां अविवाहित रहने से लाप के बदले हानी हुई है विवाह मनुष्य को सुमार्ख पर रखने का सबसे उत्तम साधम है अब तक मनुष्य ने अविश्क्रित किया है उस बरत से क्या फैदा जिसका परिनाम छिछोरा पन हो गोपिनाथ ने परति उत्तर दिया आपने मादक वस्तियों के ठेके के विशे में क्या निक्ष्य किया है अमर बोले अभी तक कुछ नहीं जी हचकता है कुछ न कुछ बर्दनामी तो हो गई है गोपिनाथ बोले एक अध्यापक के लिए मैं इस पेसे को अपमाद समझता हूँ कोई पेसा खड़ाब नहीं है अगर इमानदारी से किया जाए अमर बोले गोपि यह मेरा आप से मत्भेद है कितने ही ऐसे विवसाएं हैं जिने एक सुख्षित विक्ति कभी स्विकार नहीं कर सकता मादक वस्तियों का ठेका उनमें से एक है गोपि नाथ ने आकर अपने पिता से कहा मैं कदापी विवाहना करूँगा आप लोग मुझे विवस न करें बरना पच्छताईएगा अमर नाथ ने उसे दिन ठेके के लिए प्रातना पत भीज दिया और वह स्विकृत भी हो गया दो साल हो गए हैं लाला गोपि नाथ ने एक कन्या पत साला खोली है और वह उसके परवंदक भी है सिक्षा की विविन पदितियों का उन्होंने खूब अध्यन किया है और इस पत साला में उनका बहवार कर रहे है शहर में यह पाट साला बहुत ही सर्प्रिये है उसने बहुत अंसों में उस उदासिंता का परिसुद कर दिया है जो माता पिता को पुत्रियों की सिक्षा की और होती है शहर के गन्माने पुरुस अपनी लड़कियों को सहर्ष पढ़ने भेजते है वहां की शिक्षा सेली कुछ ऐसी मनरंजक है कि बालिकाएं एक बार जाकर मानो मन तर्मुक्द हो जाती है फिर उन्हें घर पर चैन नहीं मिलता ऐसी विवस्था की गई है कि तिन-चार वर्थों में ही कन्याओं को गिरस्टी के मुख्ष कामों से परिचय हो जाए सबसे बड़ी बात यह है कि यहां धर्म शिक्षा का भी समुचित प्रबंध कर दिया है अबकी साल से प्रबंधत मोहदय ने अंग्रेजी का ख्षाएं भी खोल दी है एक सुशिक्षिक गुजराती महिला को बंबई से बुला कर पाट साला उनके हाथों में दे दी है कई कान्या पाट सालाओं में काम कर चुकी है शिक्षा समंदी विशेव में अच्छी गती है उनके आने से मदर्से में और भी रौनत आ गई है कई प्रतिष्टित सजनों ने जो अपनी बाली काओं को मनसुरी और नहीं टाल भेजना चाहते थे अब उन्हें यहीं भरतितरा दिया है आनन्दी रईशों के घरों में जाती है श्तियों में सिक्षा का प्रचार करती है उनके वस्तर आबोशनों में से सुरुची का बोध होता है हैं भी उच्च दुलकी इसलिए शेहर में उनका बड़ा सम्मान होता है लड़कियां उन पर जान देती हैं उन्हें मा कहकर पुटारती है गोपिनात पाटशाला की उनती देख देखकर फुलेती समाते हैं जिससे मिलते हैं आनन्दी बाई का ही गुंगान करते हैं बाहर से कुई सुब बिठ्षात पूरुष आता है तो उच्च से पाट साला का नज्यक्षन अवशे कराते हैं आनन्दी की परसंसा से उन्हें वहीं आनन्द प्राप्त होता है जो स्वेम अपनी परसंसा से होता है बाई जी को भी दर्शन से फ्रेम है और सबसे बड़ी ब करती हैं पर रईशों के घरों में बड़े प्रेम से उनका योसुगान करती हैं ऐसे सच्चे सिवक आजसर कहां लोग किर्टी पर जान देते हैं जो थोड़ी बहुत सिवा करते हैं दिखावे के लिए सच्ची लगन किसी में नहीं है मैं लाला जी को पुरुष नहीं देवता समझती हैं कितना सरल संतोष में जीवन है ना कोई वियसन ना कोई विलास भोड से सैंड काल तक दौरते रहते हैं ना खाने का कोई समय ना सोने का समय उस पर कोई ऐसा नहीं जो उनके आराम का ध्यान रखे विचारे घर गए जो कुछ किसी ने सामने लख दिया चुके से ख खा लिया फिर चड़ी उठाई और किसी तरफ चल दिये दूसरी औरत कदापी अपनी पत्नी की भाति सेवा सत्तार नहीं कर सकती दशहरे के दिन थे कन्या पटसाला में उत्सव मनाने की तयारियां हो रही थी एक नातक खेलने का निश्चे किया गया था भवन फूप सजाय गया था शहर के रईसों को निमंत्रन दिये गया थे यहां कहना क्रखिन है कि तिस्ता उत्साह बड़ा हुआ था बाई जी का या लाला गोपीनात का गोपीनात सामागरियां एकत्तर रहे थे उन्हें अच्छे धंक से सजाने का भार आनंदी ने लिया था नातक भी इनीने नित्र पती उसका व्यार कराती थे और श्यम एक पार ले रखा था विजय रसमी आगई दोपहर तक गोपीनात फर्श और कुर्शियों का इंजाम करते रहे जब एक बज़ दिया और अब भी वह वहां से नट ले तो आनंदी ने कहा लाला जी आपको भोजन करने को देर हो दिया है जो कुछ बच रहा है वह मुझ पर छोड़ दीजिए गोपीनात ने कहा खा लूँगा मैं ठीक समय पर भोजन करने का पावंद नहीं हूं फिर घर तक कौन जाए घंतों लग जाएंगे भोजन के उपरां आराम करने का जी चाहेगा शाम हो जाएगी आनंदी बोली तो भोजन मेरे यहां तयार है ब्रहामनी ने बनाया है चल कर खा लिजे और यहीं जरादर अराम कर लिजे गोपीनात ने कहा यहां क्या खालूं एक वक्त ना खाऊंगा तो ऐसे कौन से यहाने हो जाएगी आनंदी बोली जब भोजन तयार है तो पुवास क्यों किजिएग गोपीनात बोले आप जाएं आपको अवश्य देर हो रही है मैं काम में ऐसा भुला कि आपकी सुधी ने रही आनंदी बोली मैं भी जो नुपवास कर लूंगी तो क्या हानी होगी गोपीनात बोले नहीं नहीं इसकी क्या जरुरत है मैं आपसे सच कहता हूं मैं बहुदा एक ही जुन खाता हूँ आनंदी बोली अच्छा मैं आपके इंकार का माने समझ गई इतनी मोटी बात अब तक मुझे नस हुजी गोपिनाथ बोले क्या समझ गई मैं छुच छात नहीं मानता यह तो आपको मालूमी है आनंदी बोली इतना जानती हूँ किन्तु जिस कारण से आप मेरे यहां भोजन करने से इंकार कर रहे हैं उसके विशय में केवल इतना निवधन है कि मुझे आप से केवल स्वामी और शेवक का समंध नहीं है मुझे आप से आत्मिता का समंध है आपका मेरे पान फुल को अश्विकार करना और अपने एक सच्चे भक्त के मर्म का अगात पहुंचाना है मैं आपको इसी दृष्टी से देखती हूँ गोपीनात को अब कोई आपत्ती नहो सकी जाकर भोजन कर लिया वह जब तक आसन पर बैठे रहे आनंदी बैठी पंखा जहलती रही इस घटना की लाला गोपीनात के मित्रों ने यह आलोचना की महासेजी अब तो वहीं वहीं पर खुब जिरुदर्टर भोजन भी करते हैं धीरे धीरे परदा हटने लगा लाला गोपीनात को अब परवस्ता ने साहित से भी बना दिया घर से उन्हें आवश्यक सहायता मिल जाती थी किन्तु पत्रों और पत्रिकाओं तो था अनेक कामों के लिए उन्हें घर वालों से कुछ मांगते हुए बहुत संकोच होता था उनका आत्म सम्मान जरा-जरा सी बातों के लिए भाईयों के सामने हात पैजाना अनुचित समझता था वह अपनी जरूरती आप पुरी करना चाहते थे घर पर भाईयों के लड़के इतना कुला हाल मचाते कि उनका जी कुछ लिखने में न लगता इसलिए जब उनको कुछ लिखने की इक्षा होती तो बेखटके पड़ साला में चले जाते आनंदी भाईयों वहां रहती थी वहां न कोई शोर्त था न गुल एकांट में काम करने में जी लगता भोजन के समय आ जाता तो वहीं भोजन भी कर लेती कुछ दिनों के बाद उन्हें बैस्कर लिखने में कुछ अशुधा होने लगी आँखे कमजोर हो गई थी तो आनंदी ने लिखने का बाहर अपने सिर ले लिया लाला साहब बोलते थे आनंदी लिखती थी गोपीनात की प्रेणा से उन्होंने हिंदी सिखी थी और थोड़े ही दिनों में इतनी अभ्यश्ट हो गई थी कि लिखने में जरा सी भी हिचिक न होती लिखते समय कभी कभी उन्हें ऐसे शब्द और महाबरे सुच जाते को गोपीनात फरक फरक उठते और उनके लेक में जान सी पर जाती थी वह कहते यदि तुम स्वेम कुछ लिखो तो मुझसे बहुत अच्छा लिखोगी मैं तो बेगारी करता हूँ तुम परमात्मा की ओर से यह शक्ती करता हूँ नगर के लाल बुझकरों ने इस सहकारिता पर टिक्का टिपनिया होने लगी पर बिदबजन अपनी आत्मा की सुचिता के सामने इर्शया के व्यांति का परभार करते हैं आनंदी कहती यह तो संसार है जिसके मन में आए कहे पर मैं उस पुरुष का निरादप नहीं कर सकती जिस पर मरी श्रद्धा है पर गोपीनात इतने निर्भिक न थे उनकी शुकिर्टी का आधार लोक मत था वह उसकी भर्चना न कर सकते थे इसलिए वह दिन के बदले रात को रचना करने लगे पाट साला में इस समय कोई देखने वाला नहोता था रात की निरावता में खूब जी लगता आराम कुर्शी पर लिख जाते आनन्दी मेच के सामने कलम हाथ में लिए उनकी और देखा करती जो कुछ उनके मुख से निकलता तुरंत लिख लेती उनकी आँखों से बिने और शील स्रद्धा और प्रेम की तिरन से निकलती हुई जान पड़ती गोपीनाथ जब किसी भाव को मन में वेक्ट करने के बाद आनन्दी की और ताक्ते की वह लिखने के लिए त्यार है या नहीं तो दोनों विक्तियों की निगाहे मिलती और आप ही जुग जाती है गोपीनाथ को इस तरह काम करने की ऐसी आदत पढ़ती जाती थी कि जब किसी कारेवस यहां आने का आउसर न मिलता तो वह विकल हो जाते थे आनन्दी से मिलने के पहले गोपीनाथ को इस्त्रियों का कुछ जो ज्यान था वह केवल उस्तकों पर ओलंबित था श्त्रियों के विशय में प्राचीन और अरवाचीन प्राच और प्राक्षात सभी विद्वानों का एक ही मत था यह मायावी आत्मिक उन्नति की बाधत परमार्थ की विरोधनी विर्थियों को कुमार की ओर ले जाने वाली हिर्दैक को संकिर्ण बनाने वाली होती है जा सकती हैं उनमें सद्गुन भी हो सकते हैं वे करतब और सेवा के भावों को जागित भी कर सकती हैं तब उनके मन में प्रश्ण उठता था यदि आनंदी से मेरा विवा होता तो मुझे क्या पत्ती हो सकती थी उसके साथ तो मेरा जीवन बड़े आनंद से कर जाता एक दिन आनंदी कि यहां गए तो सिर में दर्द हो रहा था कुछ लिखने की इक्षा ना हुई आनंदी को इस तरकारन मालम हुआ तो उसने उनके सिर में धीरे-धीरे तेल मलना शुरू कर दिया गोपी नास को उस समय अलोग सुख मिल रहा था मन में प्रेम की तरंगे उठ रही थी नेत्र, मुख, वानी सभी प्रेम में पगे जाते थे उसी दिन से उन्होंने आनंदी कि यहां आना छोड़ दिया था एक सब्ताह बित गया और ना आये आनंदी ने लिखा आपसे पाट साला सम्मंदी कई वीसियों में राय लेनी है अवश्य आईए तब भी नह गए उसने फिर लिखा मालूम होता है आप मुझसे नाराज हैं मैंने जान वुश्तर तो कोई ऐसा काम नहीं किया लेकिन यदि यह वास्टों में आप नाराज हैं तो मैं यहां रहना उचित नहीं समझती अगर आप अब भी ना आएंगे तो मैं दूती आधियात का कोच चारे देतर चले जाओंगी गोपी नात पर इस धंकी तक कुछ भी असर ना हुआ अब भी न गए अंत में दो महने तक खीचे रहने के बाद उन्हें ज्यात हुआ कि आरंदी बीमार है और दो दिन से पाट साला नहीं आ सकी तब वह किसी तर्क या युकती से अपने को न रुख सके पा देखा देखा तो चुप चाप पड़ी हुई थी मूख पीला था शरीर घूल गया था उसने उनकी और द्यार प्रार्थी नित्रों से देखा उठना चाहा पर आशकती ने उठने न दिया गोपी नात ने आर्थ कंट से कहा लेटी रहो लेटी रहो उठने की जरुरत नहीं मैं बैठ जाता हूँ डाक्टर साहब आये थे मिश्राइन ने कहा जी हाँ दो बार आये थे दवा दे गये हैं गोपी नात ने नुश्का देखा डाक्टरी का सधारन ज्यान था नुश्के से ग्यात हुआ हिरदय रोग है और सधियां सभी पुष्टी कर और बलवर्धक थी आनन्दी की और फिर देखा उसकी आँखों से अशुधा बह रही थी उनका गला भी भर आया था फिरदय मसोचने लगा गदगद होकर बोले आनन्दी तुमने मुझे पहले इसकी सुचना न दी हो नहीं तो रोग इतना न बढ़ने पाता आनन्दी बोली कोई बात नहीं है अच्छी हो जाओंगी जल्दी ही अच्छी हो जाओंगी मर भी जाओंगी तो कौन रोने वाला बैठा हुबा है यह कहते कहते वह फूट फूट करोने लगी गोपीना दार्शनिक थे पर अभी तक उनके मन के कोमल भाव सिथिल नहुए थ कंपित सुहर से बोले आनन्दी संसार में कम से कम एक ऐसा आदमी है जो तुम्हारे लिए अपने प्रान तक दे देगा यह कहते कहते वह रुग गए उन्हें अपने शब्द और भाव कुछ भद्दे और उच्छिंकल से जान पड़े अपने मन भावों को परतर करने के दो महिने तक किस छोड़ दिया था गोपीनाथ बोले इन दो महिनों में मेरी जो दसा थी वह मैं ही जानता हूँ यहीं समझ लो कि मैंने आत्मत्यान नहीं की यहीं बड़ा आश्चर है मैंने न समझा था कि अपने ब्रत पर इस्तिर रहना मेरे लिए इतना कथिन हो जाएग आनन्दी ने गोपीनाथ का हाथ धीरे से अपने हाथ में लेतर कहा अबढ़ दो कभी इतनी कठोड़ता ना की जिएगा गोपीनाथ ने कहा अंत क्या है आनन्दी बोली कुछ भी हो गोपी बोले कुछ भी हो अपमान निंदा उपहाश आत्मिवेधना आनन्दी बोली कुछ भी हो मैं सब कुछ सकती हूँ और आपको भी मेरे हितुष सहना परेगा गोपिनात बोले आनन्दी मैं अपने प्रेम पर बलिदान कर सकता हूँ लेकिन अपने नाम को नहीं इस नाम को अकलंकित रहतर मैं समाज की बहुत कुछ सेवा कर सकता हूँ अनन्दी बोली कि जिये न आपने सब कुछ त्याग कर यह किर्थी लागती है मैं आपके यसको भी मिटाना नहीं चाहती इसको चाहती हूँ इससे अधिक त्याग की आकंछा नहीं रखती गोपी बोले दोनों बाते एक साथ संभव है अनन्दी बोली संभव है मिरे लिए संभव है मैं प्रेम पर अपनी आत्मा को भी नेउचावर कर सकती हूँ इसके पश्चात लाला गोपी नाथ ने आनन्दी की बुढाई करनी शुरूती मित्रों से कहते उनका जी अब काम में नहीं लगता पहले किसी तंदे ही नहीं है किसी से कहते उनका जी अब यहां से उचाट हो गया है अपने धर जाना चाहती है उनकी इक्षा है कि मुझे प्त्तिवस्त रख्की मिला करे और उस्ती यहां गुंजाईस नहीं है पाट साला को कोई कई बार देखा और अपनी आलोचना में काम को असंतोस जुनत लिखा शिक्षा, संगठन, उत्साह, सुपरबंद सभी बातों में निराश्चानक शती पाई वार्षिक अधिवेशन में जब कई सदस्यों ने आनंदी के वेतन विर्द्धी की प्रस्ता उपस्तित किया तो लाला गोपी नाथ ने इसका बिरोध किया था उधर आनंदी बाई भी गोपी नाथ के दुख्रे नो लगी यह मनुष नहीं है पत्थर का देवता है उन्हें प्रसंद करना दुस्तर है अच्छा ही हुआ कि उन्होंने विवाह नहीं किया नहीं तो दुख्या इनके नख्रे उठाते उठाते शिधार जाती कहां तक कोई साफाई और सुपरबंद पर ध्यान दे दिबार पर एक धबा भी पड़ गया किसी कोने खुत्रे में एक जाला भी लग गया बरामदों में काज़श का एक तुकरा भी पड़ा मिल गया तो आपके तेवर बदल जाते हैं दो साल मैंने जिन उटर के निवाह लिया देखती हूँ लाला साहब की निगाह दिनों दिन खरी होती जाती है ऐसी दसा में मैं यहां अधिक नहीं ठर चकती मेरे लिए नौकरी में कल्यान नहीं है जब जी चाहेगा उट खरी होंगी यहां आप लोगों से मेल महबत हो रही है कन्याओं से ऐसा प्यार हो दिया कि छोड़ कर जाने कुझी नहीं चाहता आश्र था कि और किसी पाट साला की दसा में और नती न दिखती थी वरन हालक पहले से अच्छी ही थी एक दिन पंडित अमरनाख की लाला से भेट हो गई उन्हाने पूछा कहिए पाट साला खुब चल रही है न गोपीनाथ बोले कुछ न पुछिए दिनो दिन दसा गिर्ती जाती है अमर बोले आनंदी बाई की योड़ से धिल है क्या गोपीज बोले जी हाँ सदासर अब काम करने में उनका जी नहीं लगता बैठी हुई योग और ज्यान के गरंथ पढ़ा करती है कुछ कहता हूँ तो कहती है मैं अब इसे से और अधिक कुछ नहीं कर सकती कुछ परलोग की भी चिंता करूँ की 24 घंट पेट के दंदों में लगी रहूँ पेट के लिए 5 घंटे बहुत है पहले कुछ दिनों तक तो 12 घंटे करती पर वह दसा स्थाई नहीं देख सकती थी यहां आकर मैंने स्वास्त को दिया एक बार कठिन रोग गरस्त हो गई क्या कमिटी ने मेरे दवाद दरपन का खर्च दे दिया कोई बात पूछने भी आया पिर अपनी जान क्यों दूँ सुना है घरों में मेरी बदगोई भी क्या करती है अमरनात मारमिक भाव से बोले यह बाते मुझे पहले से ही मालुम थी दो साल और गुजर गए रात का समय था कन्या पाट साला के उपर कमरे में लाला गोपिनात मेज के सामने कुर्शी पर बैठे हुए थे सामने आनंदी कोच पर लेती हुई थी मुख बहुत मलान हो रहा था कई मिनट तक दोनों विचार में मगन थे अंत में गोपिनात बोले मैंने पहले ही महिने में तुम से कहा था कि मतुरा चली जाओ आनंदी बोली महां दस महिने क्यों टर रहती मेरे पास इतने रुपे कहा थे और ना तुम ही ने कोई प्रबंध करने का आश्वासन दिया मैंने सोचा तिन-चार महिने यहां और रहूं तब तक किफायत करके कुछ बचा लूँगी तुम्हारे किताब से भी कुछ मिल जाएंगे तब मतुरा चली जाओंगी मगर यह क्या मालम था कि बीमारी में भी इसी और औसर किताथ में बैठी हुई है मेरी दसा दो-चार दिन के लिए भी संभली और मैं चली इस दसा में तो मेरे लिए यात्रा करना भी असंभा हुए गोपी बोले मुझे भय है कि कहीं बीमारी तुल न ठीचे संग रहनी आशाध रोग है महिने दो महिने यहां और रहने पर गए तो बात खुल जाएगी आनंदी चेर्टर बोली खुल जाएगी अब इस से कहां तक डरूँ गोपी बोले मैं भी न डरता अगर मेरे कारण अगर की कई संस्थाओं का जीवन संकिट में न पढ़ जाता इसलिए मैं बदनामे से डरता हूँ समाज की यह बंधन नीरे पाखंड है मैं उन्हें संपूर्णता अन्याय समझता हूँ इस विशे में तुम मेरे विचारों को भली भाती जानती हो पर क्या करूँ दुरभाग के बस मैंने जाती सेवा का बहार अपने उपर ले लिया है और उसी का फल है कि आज मुझे अपने माने हुए शिधानतों को तोड़ना पड़ रहा है और जो वस्तु मुझे प्रानों से भी प्रिये है उसे यो निर्वासित करना पड़ रहा है किन्तु आनंदी की दसा संभालने की जगा दिन दिन गिरती ही गई कमजोरी से उठना बैटना कठिन हो गया था किसी वैद या डाक्टर को उसकी वस्ता न दिखाई जाती थी गोपी नह दमाय लाते थे आनंदी उनका सेवन करती थी और दिन दिन निर्मल होती जाती पाट साला से उसने चुट्टी ले ली थी किसी से मिलती जिलती भी न थी बार-बार चेश्टा करती कि मत्रा चली जाओं किन्तो एक अंजान नगर में अकेले कैसे रहूंगी न कोई आगे न कोई पीछे कोई एक भूटपानी दिने वाला भी नहीं था अब यह सोच कर उसकी हिम्मत तूटी जाती थी इसी सोच विचार और हैस बैस में दो महिने और बुजर गए और अंत में विवस होकर आनंदी ने निश्चे किया कि अब चाहे कुछ सीर पर बिते यहां से चली दूँ अगर सफर में मर भी जाओंगी तो क्या चिन्ता है उनकी बदनामी तो ना होगी उनकी यस को तलंक तो न लेगा मेरे पीछे ताने तो न सुनने पड़ेंगे सफर की तयारियां करने लगी रात को जाने का मुहर था कि सहसा संध्या काल से ही प्रशो पिरा होने लगी और ग्यारा बचते बचते एक नन्हा सा दुर्बल सत्वासा बालत प्रशो हुआ बच्चे के होने की आवाज सुनते ही लाला गोफिना बेतहासा उपर से उतरे और गिरते पढ़ते घर भागे आनन्दी ने इस भेद को अंत तक चिपाय रखा अपने दारुन प्रशो पिरा का हाल किसी से भी नहीं कहा दाई को भी सुचना ना दी मेगर जब बच्चे की रोने की ध्वनी मदर्शे में गुजी तो च्छन मात में दाई सामने आचर खरी हो गई नौकरानियों को पहले सी संकाय थी उन्हें कोई आश्चरे न हुआ जब दाई ने आनन्दी को पुकारा तो वह सचेत हो गई देखा तो भालक रो रहा है दोसे दिन दस बच्ते बच्ते या समाचार सारे सहर में पहल गया घर घर में चर्चा होने लगी कोई आश्चरे करता था तो कोई घरना करता कोई हंसी उराता था लाला गोपीनात के छिंदराने वे पंडित अमरनात उनके मुठिया थे उन लोगों ने लाला जी की निंदा करने शुरू कर दी जहां देखिए वहीं दो चार सज्जन बैठे गोपीनात भाव से गोपनिये भाव से इसी घर्टना की आलोशना करते नजर आते थे कोई कहता था इस स्ट्री के लक्षन पहले से ही विदित हो रहे थे अधिकांस आदमियों के राय में गोपीनात नहीं बुरा किया यदि ऐसा ही प्रेम ने जोर मारा था तो उन्हें नीडर होकर विवास कर लेना चाहिए था यहां काम गोपीनात का है इसमें किसी को भ्रह्म ना था केवल कुषल समाचार पुषने के बहाने से लोग उंके ढर जाते और दोचार अन्योक्तियां सुना कर चले आते थे इसके विरुध आनंदी पर लोगों की दया आते थी पर लाला जी के ऐसे भी भग थे जो लाला जी के माते यह कलंक मरना पाप समझते थे गोपीनात ने स्वेम मौन धारन कर लिया था सबकी भली बुरी बाते सुनते थे पर मुह न खुलते थे इतनी हिम्मत ना थी कि सब से मिलना छोड़ दें प्रसन था अब क्या हो आनंदी भाई के विशे में तो जनता ने फैसला कर लिया था बहस यह थी कि गोपीनात के साथ क्या वेहवार किया जाए कोई कहता था उन्होंने जो कुकर्म किया है उसका वे फल्भ हो गे आनंदी भाई को नियमित रूप से घर में रखें कोई कहता हमें इस से क्या मतलब आनंदी जाने और वह जाने दोनों जैसे के तैसे हैं जैसे उदई वैसे भाई ना उनके चोटी ना उनके खान लेकिन इन महासे को पाट साला के अंदर अब कदम न रखने देना चाहिए जनता के फैंसले साक्षी नहीं खोचते अनमान ही उनके लिए सबसे बड़ी गवाही है लेकिन पंडित अमरनाथ और उनकी गोष्टी थे लोग गोपीनाथ को इतने सश्टे में न छोड़ना चाहते थे उन्हें गोपीनाथ से पुराना द्वेश था यह कल का लॉंडा दर्शन की दो चार पुष्टत के उलड़ पुलड़ कर राजनिती में कुछ सुदभूद करके लिडर बना हुआ बिचरे सुनहरे एनिक लगाए रिस्मी चादर गले में डाले यों गरप से ताक के माने सत्य और प्रेम का पुतला है ऐसे रंगे सियार को जितनी कली ठोली जाए वो तो नहीं अच्छा जाती के ऐसे दगाबाद चरितरहिन दुरबलात्मा सेवकों से सचेत करते ना चाहिए पंडित अमरनाथ पाट साला की अधियापी काउं और नौकरों से तहकीतात करते थे लाला जी कब आते थे कब जाते थे कितनी देर रहते थे यहाँ क्या करते थे तुम लोग उनकी उपस्थिती में वहाँ जाते थे या रोक थी लेकिन यह चोटे चोटे आदनी जिने गोपीनाथ से संतुष्ट रहने का कोई कारण न था उनकी सक्ती की नौटर लोग बहुत सी टैक किया करते थे इस दुरवस्था ने उनकी एवो पर परदा डालन लगे अमरनाथ ने परलोभन दिया डराया धमकाया पर किसी ने गोपीनाथ के विरुत शाक्षी न दी उधर लाला गोपीनाथ ने उसी दिन से आनंदी के घर आना जाना छोड़ दिया दो हफ्ते तक वह अपनी आभागनी किसी तरह पाट साला में रही पंद्रवे दिन परबंधक समिती ने उसे माकान खाली कर दने की नोटिश दे दी महिने भर की महलत देना भी उचित न समझा अब वह दुखिया एक तंग मकान में रहती थी कोई पुछने वाला न था बच्चा कमजोर खुद भीमार कोई आगे न पीछे न कोई दूख का संगी न साथी शिशी को गुद में लिए दीन के दिन बेदाना पानी पढ़ रहती थी एक बुढ़िया महरी मिल गई थी जो बरतन धोर कर चली जाती थी कभी कभी सिशु को च्छाती से लगाए रात की रह जाती पर धन्य है उसके धर और संतोस को लाला गुपी नाथ से मुँँ में सिकायत थी न की दिल में सोचती इन प्रस्थितियों में उन्हें मुझसे प्रमुख ही रहना चाहिए इसके अत्रिक्प और उपाय नहीं है उनके बदनाम होने से नगर कितनी बड़ी हानी होती सभी उन पर संदेह करते हैं पर किसी को यह साहस तो नहीं हो सकता कि उनके बिपक्ष में कोई प्रमान दे सके यह सोचते हुए उसने स्वामी अवेधानन की एक पुष्टक उठाई और उसके एक अध्याय का अनुबात करने लगी अब उसकी जीविता का एक मात्र यहीं आधार था सहसा धीरे से तिसे ने द्वार खटाया वह चोट पड़ी लाला गोपिनात की आवाज मालूम हुई उसने तुरद द्वार खोल दिया गोपिनात आतर खड़े हो गए और सोते हुए बालक को प्यार से देखतर बोले आनन्दी मैं तुम्हें मुह दिखाने लायक नहीं हूँ मैं अपनी भीरुता और नहतिक दुरबलता पर अत्यनत लज्जित हूँ यदेपी मैं जानता हूँ कि मेरी बदनामे जो कुछ होनी थी वो हो चुकी मेरे नाम से चलने वाली संस्थाएं को जो हानी पहुंचनी थी पहुंच चुकी अब असंभव है कि मैं जनता को अपना मुह फिर दिखाऊं और ना वह मुझे पर विश्वासी कर सकती है इतना जानते हुए भी मुझे में इतनी साहस नहीं है कि मैं अपने कृकृत को बाहर सिर पर ले लू मैं पहले समाजिक सासन की रती भर परवाह न तरता था पर अब पकपक पर उसके भैस से मेरे प्रांध तक आपने लगते हैं धिकार है मुझे पर कि तुम्हारे उपर ऐसी भी पत्तियां पड़ी लोक निंदा, रोग शोट, निर्धनता सभी का सामना करना पड़ा और मैं यह अलग अलग रहा मानो मुझे कोई प्रयोजन ही नहीं है, पर मेरा यह हिर्दे ही जानता है कि उसको कितनी प्यड़ा होती थी, कितनी ही बार आने का निश्चे किया और फिर हिम्मत हार गया, अब मुझे विदित हो गया कि मेरी सारी डार्स निक्ता केवल हाथी के दाथ की थी, मुझे मैं किर राइत हो दिया हूँ, पर यह आसा कैसे करूँ कि मेरी चेतर हिंता का ऐसा पर्तक्ष परमान पाने के बाद तुम्हें मुझे से घ्रिना न हो गई होगी, आनन्दी बोली, स्वामी, आपके मन में ऐसी बातों का आना मुझे गोर अन्या है, मैं ऐसी बुद्धी ही नहीं कि क कभी कभी आपके दर्शन पाती रहूं, यहीं जीवन की सबसे बड़ी अफिलासा है, इस घ्रिना के प्रंदरह वर्ष बिग्जय, लाला गोपी नात, नित बारा बज़े रात को आनन्दी के साथ बैठी हुए नजर आते हैं, वह नाम पर मरते हैं, आनन्दी प्रेम पर आनोशिये समस्तर अब भी उनका सम्मान करते हैं, किन्तो जनता इतनी सही सुनी नहीं है, कैसी लगी आपको यह कहानी त्यागी का प्रेम, ऐसी ही कहानियों को सुनने के लिए आप लोग बात चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भ आनने वाद